नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो दोस्तों, आपने कई बार सुना होगा कि सेविंग अकाउंट में आपको तीन परसेंट ब्याज मिलता है, एफडी पर आपको सात से लेकर आठ परसेंट ब्याज मिलता है। क्या आप जानते हैं दोस्तों, एक ऐसी जगह भी है जहां पर आपको साल का पचास परसेंट ब्याज भी मिल जाता है। पचास परसेंट ब्याज, यानी कि अगर आप सौ रुपये लगाते हैं तो आपको पचास रुपये ब्याज का मिल जाएगा। एक हज़ार रुपये लगाते हैं, एक साल के अंदर आपको पाँच सौ रुपये ब्याज का मिल जाएगा। तो आज मैं आपको एक ऐसा ही तरीका बताने वाला हूँ। आप दोस्तों मेरे कहने से, मैं आपको ये बता रहा हूँ दोस्तों, अगर आज तक आपने कहीं पर investment नहीं किया है तो आप मेरे कहने से पाँच सौ रुपये का investment करो। ये जो पाँच सौ रुपये होने वाले हैं दोस्तों आपके भारत की तीस शानदार कंपनियों में लगेंगे, जहां पर आपको मुकेश अंबानी की जियो कंपनी भी देखने को मिलेगी। हम बात कर रहे हैं दोस्तों एक sip की, mutual fund की। देखो वैसे तो आपने बहुत नाम सुने होंगे, स्टॉक मार्केट, शेयर मार्केट के बारे में सुना होगा, पर दोस्तों मैं आपको यही कहना चाहूँगा, आप अगर सौ रुपये की भी वैल्यू समझते हैं और सौ रुपये भी investment करते हैं तो सौ रुपये भी दोस्तों आपके लाखों में तब्दील हो सकते हैं। ऐसे ही मैं आपको जिस फंड के बारे में बताने वाला हूं वहां पर आप मिनिमम पाँच सौ रुपये का investment कर सकते हैं। चाहे तो आप पाँच सौ रुपये एक बार invest करके छोड़ दो और चाहे आप हर महीने पाँच सौ रुपये का investment कर लो। यहाँ पर आपको ब्याज बहुत शानदार मिलेगा, क्योंकि दोस्तों मौजूदा समय में पिछले एक साल के अंदर पचास परसेंट का ब्याज मिला है। ठीक है, तो इस फंड में कैसे पैसा लगाना है, कैसे हमें भारत की टॉप तीस कंपनियों में अपने पाँच सौ रुपये investment करने हैं, अगर आप नहीं जानते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बनी है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा जो कि Groww ऐप का है। उस Groww ऐप को इंस्टॉल करके केवाईसी कंप्लीट करके दोस्तों, और जब आप केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है, ऐप को सही से इंस्टॉल कर लेंगे, सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा। तो अब मैं आपको जो बताऊंगा आपको उस तरीके से फॉलो करना है और आप पाँच मिनट के अंदर अपने पाँच सौ रुपये को invest कर सकते हैं, जहां पर आप काफ़ी अच्छा रिटर्न ले सकते हैं। और आप मानकर चलें कि आज से अगर आप शुरुआत करते हैं तो आने वाले समय में दोस्तों आप लखपति भी बन सकते हैं, करोड़पति भी बन सकते हैं। डिपेंड करता है कि आप कितने रुपए का investment करते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जिस ऐप की मैं बात कर रहा हूं इसका नाम है Groww ऐप। इस ऐप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, लिंक पर क्लिक करके आप इस ऐप को इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद केवाईसी कंप्लीट करेंगे, आधार कार्ड लगाएंगे, पैन कार्ड लगाएंगे, ठीक है, और केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे। जब आप अपनी केवाईसी कंप्लीट करोगे तो आपको स्टार्टिंग में कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलता है, जो कि अभी आप देखेंगे। ठीक है, और यहाँ पर मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ कि आप पाँच सौ रुपये से भी अमीर कैसे बन सकते हैं। अभी यहाँ पर आप देखें दोस्तों, आपको बीच में इसमें एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जो कि है mutual fund. Mutual fund एक बहुत शानदार ऑप्शन है। यहाँ पर मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों देखो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर क्या है दोस्तों, देखो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आप अपने पैसों को अच्छे से और जल्दी समय में ग्रो करना चाहते हैं तो आपको जो मिड कैप कंपनी है ना दोस्तों, उस ऑप्शन को चुनना पड़ेगा। पर यहाँ पर जो रिस्क है दोस्तों वो एवरेज रहता है। ठीक है, ऐसे में अगर आप जाएंगे स्मॉल कैप तो यहाँ पर रिस्क आपका ज़्यादा रहता है और लार्ज कैप में जाएंगे तो यहाँ पर रिस्क बहुत कम रहता है। ठीक है, तो इसमें जो सबसे ज़्यादा आपका पैसा ग्रो होगा वो होगा दोस्तों मिड कैप में, जहां पर रिस्क नॉर्मल होता है। पर यह ऐसा मतलब नहीं है कि रिस्क इतना है कि आपका पैसा डूब जाए, नहीं डूबेगा। यहां पर अभी देखें, मैं यहां पर मिड कैप पर क्लिक करूंगा, आपको मिड कैप पर क्लिक करना है जब आप इस ऐप को इंस्टॉल कर लोगे।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे मैं यहाँ पर एक साल टाइप करूंगा, ठीक है, एक साल। अब एक साल में देखो यहाँ पर कुछ mutual fund है, यहाँ पर नंबर वन पर देखेंगे फाइव स्टार मिला हुआ है जिसका नाम है Motilal Oswal mid cap fund direct growth, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों एक साल के अंदर आपको 50% का रिटर्न देखने को मिलेगा, 49.98%, 50% का रिटर्न है दोस्तों, 50% ब्याज मिला है यहाँ पर। किसी व्यक्ति ने अगर यहाँ पर पाँच सौ रुपये एक साल पहले यहाँ पर लगाए होते तो उसके जो पैसों पर ब्याज मिला होता वो ढाई सौ रुपये मिला होता। तो आप समझ लो दोस्तों। ऐसे ही आप नीचे आएंगे, एक और फंड है दोस्तों जिसका नाम है निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड। यहाँ पर दोस्तों बावन परसेंट का रिटर्न मिला है, यानी कि बावन परसेंट ब्याज मिला है। और यहाँ पर दोस्तों सिर्फ और सिर्फ सौ रुपये का investment करके आप अपने पैसों को डबल कर सकते हो, वो भी एक साल के अंदर। पर हम बात करने वाले हैं दोस्तों आज पाँच सौ रुपये वाले फंड की, जो कि आप देखेंगे मोतीलाल ओसवाल नाम से। अब यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों मैं एक साल का आपको दिखा रहा हूँ, forty nine point nine eight percent है। और अगर मैं तीन साल का दिखा दूं तब भी आपको साढ़े छत्तीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिल रहा है। साढ़े छत्तीस परसेंट का मतलब यह है कि इसमें तीन साल के अंदर दोस्तों आपको कोरोना काल भी देखने को मिला। कोरोना काल यानी कि कोरोना में आपको पता है स्टॉक मार्केट, शेयर मार्केट में बहुत बुरे हाल हो चुके थे। ऐसे में भी दोस्तों इस फंड ने आपको काफ़ी अच्छा ग्रोथ दिया है। अभी आप देखेंगे दोस्तों एक साल में बहुत ही शानदार जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो है यहाँ पर। और इसके नीचे छः महीने का है 29% का रिटर्न है, और एक महीने की बात करूंगा तो आठ परसेंट का रिटर्न है। अभी दोस्तों यहाँ पर आप देखें आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर हम स्क्रॉल करेंगे कि यहाँ पर जो रेटिंग दी गई है ना दोस्तों, इसको फाइव स्टार की रेटिंग दी गई है। मतलब आप इस फंड में investment कर सकते हो बेधड़क हो गए, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर देख लें, आपको देखने को मिलेगा ये जो फंड है दोस्तों, इसमें आप मिनिमम पाँच सौ रुपये की sip कर सकते हो, ठीक है, पाँच सौ रुपये की sip. अब यहाँ पर आप देखें, आप चाहो तो यहाँ पर वन टाइम यानी कि एक बार में भी दोस्तों जो है पाँच सौ रुपये लगा सकते हो यहाँ पर। तो आप पाँच सौ रुपये भी एक बार लगाकर इस फंड में दोस्तों जो है investment कर सकते हो। तो कम से कम पाँच सौ मैंने बताया, मैं इसको बैक करूंगा। बैक करने के बाद एक ऑप्शन है यहाँ पर स्टार्ट sip। sip ज़्यादा बेटर है उन लोगों के लिए जो हर महीने पाँच सौ रुपये लगा सकते हैं। ऐसे वो लोग जो हर महीने पाँच सौ रुपये नहीं लगा सकते हैं, आप एक बार investment करना चाहते हो तो आप वन टाइम वाला जो है यहाँ पर ऑप्शन चुन सकते हो। उससे पहले मैं आपको दिखा दूं, यहां पर आप देखें आपको देखने को मिलेगी होल्डिंग। अब दोस्तों जो आप पाँच सौ रुपये लगा रहे हो ना, ये पाँच सौ रुपये लगा रहे हो, यहां पर आपका पाँच सौ रुपये जो है तीस कंपनियों में लग रहा है। भारत की तीस कंपनी जो कि मिड कैप कंपनी है, उनमें आप ये पाँच सौ रुपये लगा रहे हो, समझ रहे हो। यहां पर मैं क्लिक करूंगा, क्लिक करने के बाद मैं आपको दिखा दूं दोस्तों, यहां पर आप देखें तीस कंपनी में जो सबसे बड़ी कंपनी है ना दोस्तों, उसका नाम है Jio finance service private limited. Jio company का आप सिम यूज करते हो, मुकेश अंबानी की कंपनी का, उस कंपनी को भी यहां पर लिस्ट किया गया है, जिसका जो है यहां पर आप देखेंगे nine point one nine percent का रिटर्न इस कंपनी ने दिया है। उसके बाद आपको देखने को मिलेगी मिलेगी प्रिस्टाइंट, उसके बाद जोमेटो देखने को मिलेगी, कोफोर्ज देखने को मिलेगी, सीजी पावर देखने को मिलेगी, प्रेस्टीज देखने को मिलेगी, दीपक नाइट्रेट बड़ी ही शानदार कंपनी है केमिकल क्षेत्र की, बड़ी कंपनी आती है दोस्तों ये, इस कंपनी को भी यहाँ पर रखा गया है, यानी कि पाँच सौ रुपये आपके इस कंपनी में भी लगेंगे। नीचे आएंगे, यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों एक और कंपनी देखने को मिलेगी, बालकृष्ण इंडस्ट्रीज, टायर सेक्टर की नंबर वन कंपनी है बालकृष्ण, जिसमें जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको एस्कॉर्ट देखने को मिलेगा, सी होल्डिंग पर क्लिक करेंगे। अभी आप देखें के टेक्नोलॉजी है, एपीएल, अपोलो टायर, आप अपनी मोटरसाइकिल में अपोलो टायर चलाते होंगे वो देख लो यहाँ पर। नवीन mutual fund है, ट्यूब investment है, Max health care hospital sector में चले गए, डिक्सोन टेक्नोलॉजी चले गए, द फोनेक्स चले गए, वोल्टास में आप चले गए। और नीचे आएंगे दोस्तों, यहाँ पर आप देखें ऊषा में चले गए, एमपीएस में चले गए, वेदांता में चले गए, आइपका में चले गए, एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में आप चले गए, ठीक है। इसके साथ साथ पॉलीकैब में चले गए, टाटा टाटा कंपनी देख लो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, एस्ट्रल देखने को मिलेगी, जेके सीमेंट देखने को मिलेगी। मैं और क्लिक करूंगा तो यहाँ पर आइडिया देखने को मिलेगी, टाटा कम्युनिकेशन देखने को मिलेगी और जुपिटर देखने को मिलेगी। मतलब एक ऐसा फंड, ठीक है, एक ऐसा फंड जो कि आप सिर्फ और सिर्फ अपने पाँच सौ रुपये लगा रहे हो भारत की टॉप थर्टी कंपनी में, तीस कंपनियों में, तो यहाँ पर आपको SIP स्टार्ट करनी चाहिए मेरे कहने से। अगर यहाँ पर आप एक बार SIP स्टार्ट कर देते हैं तो आप ये मानकर चलें दोस्तों आने वाले समय में ये आपके लिए बहुत ही शानदार हो सकती है, ठीक है। यहाँ पर आप स्टार्ट SIP पर क्लिक करेंगे, अब आपको पता चल गया कि भाई यहाँ पर हम जो है पाँच सौ रुपये चुनेंगे, ठीक है। per month यहाँ पर हम जो है पाँच सौ रुपये की SIP करेंगे, ये पाँच सौ रुपये आ गए हमारे, ऑटोमेटिक बैंक से पाँच सौ रुपये कटेंगे और ऑटोमेटिक दोस्तों इस फंड में हर महीने चले जाएंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपके सामने है उन्नीस जो है एवरी मंथ, हर महीने की उन्नीस तारीख को पाँच सौ रुपये जो है दोस्तों ये काटे जाएंगे और SIP में चले जाएंगे, ठीक है। या आप जो है यहाँ पर डेट भी सिलेक्ट कर सकते हो शायद यहाँ पर, ठीक है। उन्नीस के अलावा मैं आपको बता दूं यहाँ पर आपको डेट देखने को मिलती है, आप किसी भी डेट को सिलेक्ट कर सकते हो कि उस डेट में आपका पैसा कट के इस फंड में चला जाए, ठीक है। तो ऐसे में दोस्तों आप अपने हिसाब से कोई भी डेट यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। चलिए मैं उन्नीस नहीं सेलेक्ट करूँगा, मैं यहाँ पर सेलेक्ट करूँगा दोस्तों जो है एक तारीख, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक तारीख सेलेक्ट कर ली। हर महीने की एक तारीख को मेरा जो है दोस्तों यहाँ पर पाँच सौ रुपये कटे और इस फंड में चला जाए, मैं ऐसा सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। मैंने अपडेट पर क्लिक किया, अभी देखो यहाँ पर आप एक तारीख आपको देखने को मिलेगी हर महीने की एक तारीख को। तो ऐसा नहीं है दोस्तों कि आप कोई भी तारीख यहाँ पर सेट कर सकते हो अपने हिसाब से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऑप्शन है स्टार्ट SIP, ठीक है। स्टार्ट SIP पर क्लिक करूंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी। अभी आप देखें दोस्तों हमारी जीमेल आईडी पर एक ओटीपी आएगा सिक्स नंबर का, जो कि यहाँ पर डालकर वेरीफाई करना है। ओटीपी वेरीफाई हो चुका है, पाँच सौ रुपये की अमाउंट हमारे सामने आ चुकी है। यहाँ पर चूज अकाउंट टू पे का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर हम पंजाब नेशनल बैंक को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पे पर क्लिक करेंगे। पे पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जो भी हमारा, ठीक है, गूगल पे, फ़ोन पे वगैरह की जो आईडी है जो हमने यहाँ पर लगाई है, जो भी आपका ऐप है उसमें जो सिक्योरिटी पासवर्ड है वो पासवर्ड डाल देना है, ठीक है। मैं यहाँ पर पासवर्ड डाल देता हूँ। पासवर्ड डाल के ओके पर क्लिक करूंगा। अभी आप देखेंगे दोस्तों ये पाँच सौ रुपये की SIP हमारी मिनटों के अंदर स्टार्ट हो गई। यहाँ पर ज़्यादा समय नहीं लगा है और पाँच सौ रुपये की हमारी एक SIP हो गई। यहाँ पर आप देखेंगे पेमेंट फॉर पाँच सौ रुपये सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डेबिट कार्ड, यहाँ पर नेट बैंकिंग, यहाँ पर आधार कार्ड। आप किस तरीके से दोस्तों किस हिसाब से यहाँ पर वेरिफिकेशन करना चाहते हैं, तो डेबिट कार्ड मैंने यहाँ पर सेलेक्ट किया है। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करूंगा।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर पूरी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। नीचे आएंगे, यहाँ पर कार्ड नंबर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपका जो डेबिट कार्ड नंबर है वो आपको यहाँ पर डाल देना है, जो भी आपके एटीएम के पीछे और जो 16 नंबर का अंक है दोस्तों, सबसे पहले आप उसको एंटर करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपको कार्ड का नंबर डाल देना है। नीचे वैलिड अप टू कब तक वो वैलिड है उसकी एक्सपायरी डेट डाल देनी है। जो आपका सिक्योरिटी पिन है डेबिट कार्ड का वो डाल देना है। और उसके बाद दोस्तों आप जो है सबमिट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऑप्शन यहाँ पर आया गया है, बताया गया है कि आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। यहाँ पर आपको ओटीपी को डालकर एक्सेप्ट पर क्लिक करना है, अप्रूव पर क्लिक करना है। और सेटअप ऑटो सक्सेसफुली हो चुका है। पाँच सौ रुपये की जो sip है वो हर महीने पाँच सौ रुपये हमारे सेविंग अकाउंट से कटेंगे और हमारे mutual fund में चले जाएंगे। डन पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों आपने जो अभी sip की है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों फिलहाल जो ये वाली sip है, एक ऑर्डर हमारा पास हो चुका है, पाँच सौ रुपये की sip है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप जो है ऑल ऑर्डर पर क्लिक करके यहाँ पर डिटेल देख सकते हो। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है इस ऐप पर आकर पाँच सौ रुपये हर महीना डालकर दोस्तों आप काफ़ी अच्छा रिटर्न ले सकते हैं, अपने पैसों को ग्रो कर सकते हैं और अपने भविष्य को भी जो है आप अच्छा कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।